शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। बेला परिसर में मानव कंपनी में कुछ दिन पहले बॉयलर ब्लास्ट हुआ था। इस हादसे में पांच लोगों की जान गई थी। ये सभी सामान्य घर से आते हैं। इनके परिवार को आर्थिक मदद और हादसे को जिम्मेदार व्यक्तियों पर कार्रवाई की मांग अब हो रही है। कांग्रेस नेता किशोर गजभिये ने मंगलवार को जिलाधिकारी रविंद्र ठाकरे से मुलाकात कर निवेदन दिया कि इस हादसे में जो भी व्यक्ति या कंपनी है उनकी जांच कर कार्रवाई होनी चाहिए। उन्होंने बताया कि इस प्लांट में गैस था, उसके बावजूद वहां वेल्डिंग काम कराया गया और काम करते समय कोई सुरक्षा नहीं की गई थी। किशोर गजभिये के साथ हादसे में जिनकी जान गई उनके परिवार के लोग भी उपस्थित थे। परिवार के लोगों का कहना है ये लोग हमारे घर में कमाने वाले व्यक्ति थे, अब ये चले गए हैं, इसलिए हमारे सामने समस्या खड़ी हुई है। इसलिए हमारी मांग है कि शासन सभी परिवार को आर्थिक मदद करे और परिवार के एक व्यक्ति को नौकरी दे।
ये मसला ये है कि एक अगस्त को बेला गांव जो है वो उमरेड तालुका में आता है। तो यहाँ पर जो पहले पूर्ति कारखाना था, साखर कारखाना, तो उसका, उसके जगह पर अभी आ, मानस एग्रो प्राइवेट लिमिटेड नाम की कंपनी बनाई गई है। तो ये कंपनी के द्वारा छः महीने कंपनी बंद थी, तो वहाँ कोई काम नहीं हो रहा था। लेकिन अभी छः महीने के बाद में इन्होंने वो वहाँ जो आ, जो गन्ने का जो मोलासेस होता है, जिसको मराठी में मड़ी बोलते हैं, मड़ी, तो मोलासेस के आधार पर बायोगैस बनाया जाता है और वो बायोगैस का प्रयोग आगे प्रोडक्ट के लिए किया जाता है। तो बायोगैस की टैंक थी जिसकी कैपेसिटी एक लाख बीस हज़ार लीटर है। तो यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्टर था, नासिक का कॉन्ट्रैक्टर, उसको काम दिया गया था। तो कॉन्ट्रैक्टर ने लोकल मजदूर जो उसको हायर किया। तो लोकल जो मजदूर है उनको उन्होंने हायर किया और वहाँ एक वेल्डर था, वही प्रोफेशनल था, बाकी चार लोग अनप्रोफेशनल थे। ऐसे पांच लोग काम कर रहे थे। तो कंपनी को ये देखना चाहिए था कि टाकी में गैस है कि नहीं, वो उन्होंने देखा नहीं। अगर कॉन्ट्रैक्टर को काम दिया तो कॉन्ट्रैक्टर की जिम्मेदारी थी, उसने देखना चाहिए था कि, कि टाकी में गैस है कि नहीं, वो भी देखा नहीं और सीधा वेल्डिंग करने को लगा दिया। तो इन्होंने जैसे ही वेल्डिंग अपना काम शुरू किया, वो आग से स्फोट हुआ, एक्सप्लोजन हुआ और ये पांचों मजदूर ऑन द स्पॉट मर गए। वहाँ सेफ्टी ऑफिसर भी नहीं था वो इंडस्ट्री में। हाँ, तो इसीलिए मैंने अभी जिलाधिकारी महोदय से बोला है कि department of industrial safety and health, औद्योगिक सुरक्षा, इसके डिपार्टमेंट के अधिकारी के द्वारा इसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। तो वहाँ पर हम लोग गए गांव में, ये जो इनके जो रिश्तेदार थे, इनके जो परिवारजन लोग थे, उनको मैं मिला। सभी लोगों बहुत ही गरीब है और सभी लोग डेली मजदूर है, डेली वेज अर्नर मजदूर यानी रोजंदारी के कामगार है। इनके पास कोई खेती वेती है नहीं। तो इन लोगों के लिए अभी उनका घर का जो कमाने वाला, जो कमाने वाला आदमी था वही मर गया। तो ये सब अभी लोग जो है बहुत ही दरी, मतलब दारिद्र्य में रहने वाले लोग हैं, गरीब लोग हैं, तो इनकी मदद करना चाहिए। और इसीलिए हमने सरकार से निवेदन दिया है कि फैक्ट्री की जो मैनेजमेंट है वो तो करेगी ही, लेकिन वो कब करेगी, कैसे करेगी, इसके बारे में अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है। इसीलिए हमने जिलाधीश महोदय से ये बोला है कि आप सरकार की ओर से इनको 20 लाख रुपए प्रति फैमिली आप इनको मदद दिलवा दीजिए। और दूसरा ये था कि इनके परिवार के किसी एक सदस्य को आप रोज़गार दीजिए। हम ये नहीं कहते कि सरकारी नौकरी दीजिए, हम ये कहते कि रोज़गार दीजिए। कंत्राटी कामगार होते हैं कॉन्ट्रैक्ट लेबर में, वहाँ रोज़गार दीजिए या किसी काम पर दीजिए, कहीं भी दीजिए, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में दीजिए, लेकिन रोज़गार की व्यवस्था की जाए ताकि इन लोगों का परिवार जो है वो चले। छोटे छोटे बच्चे थे, दो लोगों की शादी हुई थी तो उनके छोटे बच्चे थे और तीन लोग तो अविवाहित थे, तो जो अविवाहित लड़के थे वो उनके परिवार के अर्निंग सदस्य थे। तो घर में बहन और माँ तो कुछ काम करती नहीं, तो इसीलिए इनको मदद देना बहुत ज़रूरी है। दूसरी डिमांड हमने कलेक्टर के पास में ये रखी है कि इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए department of industrial health and safety की ओर से कि बायोगैस की टाकी होने के बावजूद भी और वेल्डिंग का काम होने के, जो कि बहुत ही जोखिम भरा काम है, ये सेफ्टी के उपाय क्यों नहीं किए गए, ये जिम्मेदारी किसकी है, तो जिम्मेदारी निभाना पड़ेगा। तीसरी बात जो हमने ये बोली है कि केवल कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर एफआईआर करने से कुछ नहीं होगा, जो कंपनी के मालिक है या संचालक है उनके उनकी भी इसमें जिम्मेदारी बनती है। जो भी कानूनन जिम्मेदारी बनती होगी तो वो जिम्मेदारी का वहन करना चाहिए उनको, और उनकी जिम्मेदारी लीगल रूप से कैसी है इसका स्टडी पुलिस अधीक्षक को करना चाहिए और उस प्रकार से उन्होंने कानूनी कार्रवाई करना चाहिए। तीसरा मुद्दा हमारा ये है इसमें कि ये जो अपघात हुआ है इसकी पूरी इंक्वायरी करके उसका रिपोर्ट जो है उसके ऊपर कार्रवाई होना चाहिए, क्योंकि एक साथ एक फैक्ट्री में पांच लोग मर गए और एक तो वो एरिया ऐसा है कि जहाँ कोई उद्योग नहीं है, जहाँ कोई धंधा वंधा है नहीं, और ऐसे में पांच लोगों का मर जाना ये बहुत बड़ी निगेटिव बात होती है हमारे nagpur ज़िले के लिए। तो इसलिए इसका इंक्वायरी होना चाहिए, इसका आ, मतलब इंक्वायरी होने के बाद में इसके ऊपर उचित कानूनन कार्रवाई होनी चाहिए। तो इस प्रकार से हमने डिमांड जिलाधिकारी महोदय के पास रखी है। मेरा उसमें आ, उनको ये भी निवेदन था कि मेरा रामटेक लोकसभा मतदार विधानसभा क्षेत्र है, उसका ये गांव है और इस गांव में लोगों ने मुझे मतदान भी किया है, मुझे जानते भी हैं और मेरा परिचय भी इन लोगों के साथ में। मेरा ये कर्तव्य है कि मैं उनकी जो डिमांड है या उनके ऊपर जो आघात हुआ है उसके प्रति मैं संवेदना व्यक्त करूं और उनको मदद करूं, इस बहाने मैंने, इसीलिए मैंने जिलाधीश महोदय से अपना निवेदन दिया है और उनकी तरफ से उनका एक व्यक्तिगत निवेदन भी है जिसमें उन्होंने मदद की मांग की है।